मेरा दुश्मना कर मेरी फोटो लेना चाहता है, मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरी फोटो उसके घर पर हो फोटो एक तरह की जर्मेट्री या ज्यामिती है अगर आप किसी की फोटो की जर्मेट्री समझ ले तब आप एक ऐसी जमेंटरी भी बना सकते हैं जो उसे बिल्कुल परेशान करते हैं तो जहां कहीं भी ऐसी कलाएं प्रचलित थी लोग उने का मैं नहीं चाहता हूँ कि कहीं पर मेरी फोटो हो क्योंकि मैं किसी के सामने असुरक्षद रहना नहीं चाहता लोग अपने पैरेंट्स की या दादा दादी की आहाल ही में जन्में बच्चों की तस्वीरें भेजा करते हैं आशिरवात पाने के लिए और कई तरह की चीज़ों के लिए तो अगर हम किसी व्यक्ति की फोटो के साथ पॉजिटिव चीज़ें कर सकते हैं तो आपको ये समझना चाहिए कि नेगेटिव चीज़ें भी की जा सकती हैं भारत में अगर आप किसी काला जादू करने वाले के पास जाएं तो वो आप से एक फोटो मागेगा क्योंकि फोटो एक तरह की जमेट्री या जामिती है अगर आप किसी की फोटो की जमेट्री समझ ले तब आप एक ऐसी जमेट्री भी बना सकते हैं जो उसे बिलकुल परेशान कर देगी आज आप ऐसी जमेट्री बना सकते हैं जो उसे बहतर बनाएगी या फिर आप ऐसी जमेट्री भी बना सकते हैं तो यही वज़ा है कि उन संस्कृतियों में जहां ये सब होता है लोग नहीं चाहते कि कोई उनकी फोटो ले वो लोग जो एक तरह की साधिना में होते हैं यहां भारत में भी कई साधुसन्यासी लोग नहीं चाहते कि कोई उनकी फोटो ले पर इन दिनों वो बच नहीं सकते और बिना उनकी मर्जी के लोग सेल्फी ले लेते हैं लोग मुझसे पूछते हैं सद्गुरु आपको सेल्फी चलेगी क्या? मैं कहता हूँ नो सेल्फी क्योंकि ये बचकाने ट्रेंड आते जाते रहेंगे जीवन इन सबसे परे चलता है ये ट्रेंड ऐसे हैं बात ये है कि कोई आपकी फोटो नहीं खीचना चाहता तो आप अपने आप खीचकर हर जगा डाल देते हैं जो कि मुझे लगता है कि ये मेरी कलात्मक समझ से मेल नहीं खाता कि मैं अपनी फोटो खीचकर उसको सब जगा डाल दूँ लोगों ने फोटो की और वो इसे कहीं लगाना चाहते हैं क्योंकि किसी वज़े से उनके लिए एक कीमती है तब ठीक है क्योंकि फोटो की अपनी खुद की एक जमेंटरी होती है असल में हम आपको ये करके दिखा सकते थे अगर हमारे पास यहाँ कोई फोटो होती है या आप इसको घर पे खुद ट्राइ कीजेगा उधारन के तौर पर मैं कह रहा हूँ मेरी एक फोटो लीजेगा एक ओरिजिनल फोटो बहतर होगी ना कि रीप्रेंट की हुई अगर आप एक ऐसी फोटो लें उसको फोल्ड कर दें ठीक है मेरी कोई भी फोटो नहीं कुछ विशेश तस्वीरें हैं जिनमें मैं एक खास्तिती में हूँ जब वो तस्वीरें ली गई थी फोल्ड की भी फोटो आपको नहीं पता कि उसमें क्या है फिर आप कुछ आँ क्या कहते हैं उसे प्लसीबो पिक्चर्स लीजे ठीक है एक खाली पेज लीजे या कुछ और एक उड़ता हुआ टिडड़ा कोई पेड़ ऐसी वैसी हर तरह की अगर आपको ध्यान करते हुए कुछ समय हो गया है अगर आप इन सब को मिक्स कर दीजे ताकि आप ये नहीं देख पाएं कि कौन सी वाली कहा है अब आप हर एक को टच कीजे शायद आप मैंसे कई लोग जिन्हें मेरे द्वारा दीशा मिली है वो तुरंद पहचान जाएंगे कि वो वाली फोटो कौन सी है अगर वो बहुत जादा कन्फ्यूज नहीं है अब ऐसा कुछ तो वो बस छू कर जाएंगे क्योंकि इस दो आयामी या तस्वीर की चप्टी सतह कि एक जमेटरी होती है और एक अनोखी जमेटरी होती है और वो उससे बाहर आ रही है अगर किसी को इस जमेटरी को पढ़ना आता है तो वो ऐसी जमेटरी बना सकता है कि वो आपको बहतर बना सकता है या आपको फरिशान कर सकता है तो जहां कहीं भी ऐसी कलाएं प्रचलित थी लोग उन्हें का मैं नहीं चाहता हूँ कि कहीं पर मेरी फोटो हो झाल झाल